नमस्कार दोस्तों, असली प्राचिन टोट के यूटूब चैनल में आपका सुवागत है दोस्तों आज आपको इस वीडियो में बताएंगे जाने कब, कहां और किस के साथ होगी आपकी शादी यदि किसी पुरश के बाएं हाथ में दो रेखाई और दाएं हाथ में विवाह रेखा है तो ऐसे लोगों की पतनी काफी प्रेम करने वाली होती है विवाह रेखा शादी के उमर से लेकर आपके लव अफेर तक किराज खोल देती है तो दोस्तों अगर आप भी जाना चाते हैं कि आपकी शादी कर कहा और किस के साथ होगी तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखेगा शादी विवाह के मामले में वैसे तो लोग कुंडली दिखाना ज़्यादा उची समझते हैं लेकिन आप खुद से ही विवाह से सबंदित जानकारी हासिल कर सकते हैं दोस्तों अगर आप भी जाना चाते हैं कि आपकी शादी कर कहा और किस उमर में होगी विवाह रेखा और हिर्दा रेखान के बीच दूरी ही वैक्ति के विवाह की उमर बताती है तो ऐसे इनसान की शादी 25 साल की उमर तक हो जाती है यदि विवाह रेखा कनिष्टा उंगली के करीब होगी तो ऐसे इनसान की शादी उतनी ही देरी से होगी विवाह रेखा अगर छोटी अंगली के हिरद्य रेखा जब बीच में हो तो ऐसे लोगों की शादी 30 से 32 सार की उमर में होगी तो दोस्तों अगर आप जानना चाती हैं दोस्तों विवाहा रेखा शूर्या परवत तक पहुंचने वली हो तो ऐसे वेखा शादी संपन और श्रिमरित वेख्ती के साथ होगी अगर दोस्तों विवाहा रेखा के आंत में तरशूल जैसी निशान बनाई दे तो ऐसे व्यक्ति को पार्टनर बहुत प्यार करने वाला मिलेगा यदि पुरुष के बाई हाथ में दो रेखा और दाई हाथ में एक रेखा है तो ऐसे लोगों की पत्नी काफी प्रेम करने वाली होती है दोस्तो यदि किसी व्यक्ति के दोनों हाथ में रेखा कि सुरुवात में दो साखाएं हो तो ऐसे वैक्ति की शाली तोटने कर डर रहता है यदि किसी वैक्ति के हाथ में विवाह रेखा अधिक नीचे की और जुकी हुई दिखाई दे तो ऐसे वैक्ति की मैरिड लाइफ का सुख कम प्राप्त होता है यदि बुद्ध परवत से कोई रेखां आकर विवाह रेखां को काटते तो ऐसे वैक्ति को विवाह जीवन में कई कश्टों का सामना भी करना पड़ सकता है तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी शादिकत कहां और किसके साथ होगी तो आप जानने के लिए हमारे दिये गए नमबर पर कोल कर सकते हैं जो नमबर इस वीडियो में देख पा रही है आप दोस्तों हमें अपने नाम का पहला अकसर लिकर और अपनी डेटो बर्त लिकर हमें बेज सकते हैं वेडियो को लाइक करें शेयर करें और योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें